दोस्तों आज मैं लेके आ गया आपके लिए excel का एक बहुत ही बेहतरीन ट्रिक। ये मेरे एक सब्सक्राइबर हैं मिस्टर अरविंद, उन्होंने मेरे से ये क्वेश्चन किया था, सर हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट वर्कबुक्स होती है। ओके, ये मैंने एक वर्कबुक कंसिडर कर ली, ये मैंने दूसरी वर्कबुक कंसिडर कर ली और ये मैंने तीसरी वर्कबुक कंसिडर कर ली। बट उनका एक और क्वेश्चन में ट्रिक था कि सर वर्कबुक के साथ एक वर्कबुक के अंदर दो tabs भी हो सकते हैं। ओके, तो ये रहा हमारा फर्स्ट टैब, ये रहा हमारा सेकंड टैब। एक वर्कबुक के अंदर हो सकता है, मल्टीपल वर्कबुक के अंदर भी हो, ठीक है। अब उनका ये क्वेश्चन था, अब जब हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट वर्कबुक्स है, डिफरेंट डिफरेंट tabs हैं, हमें इन सब वर्कबुक और टैब को कंसोलिडेट करके डेटा को एनालाइज करना है, कुछ वैल्यूएबल आउटपुट प्रेजेंट करना है। तो ये तो बहुत ज्यादा चैलेंजिंग टास्क है, क्योंकि एक वर्कबुक में शायद कुछ डेटा हो, दूसरे में कुछ हो, तीसरे टैब में कुछ हो, तो तो बहुत डिफिकल्ट टास्क है। इसका क्या कोई सोल्यूशन है? जी हाँ, तो चलिए सोल्यूशन देख लेते हैं क्या है। सबसे पहले हम सारी वर्कबुक्स को बंद करेंगे और एक ब्लैंक excel ओपन कर लेंगे और यहाँ पे मैं एक excel को लॉन्च कर देता हूँ। ठीक है, मैंने अपनी सारी की सारी वर्कबुक्स को बंद कर दिया और एक ब्लैंक excel को लॉन्च कर दिया। अब सबसे पहले जब आपका excel लॉन्च हो जाए, आपको क्या करना है, एक ऑप्शन को unable करना है, उसको हम कहते हैं power pivot. ओके, उसके लिए आपको फाइल में जाना है, फाइल में क्लिक करिए, सबसे नीचे आता है ऑप्शंस, ऑप्शंस में क्लिक करिए, यहां पे आपके आएगा एड-इन्स, एड-इन्स में क्लिक करिए, सबसे नीचे आएगा आपका मैनेज excel एड-इन्स। इधर एक ड्रॉप डाउन है, ड्रॉप डाउन में क्लिक करके कॉम एड-इन्स को सेलेक्ट करना है और गो करना है। जैसे आप गो करोगे यहां पे ऑटोमेटिकली आपको दिख जाएगा Microsoft power pivot for Excel. बहुत ही ज्यादा पावरफुल टूल है ये, unable जरूर कर लेना। मैंने इसे चेक कर दिया और ओके कर दिया। जैसे आप ओके करेंगे यहां पे आपको within flick of a second power pivot का ऑप्शन दिख जाएगा। जब power pivot हमने डाल ही दिया है तो क्यों ना इसके थ्रू हम डेटा को एनालाइज करें। तो चलिए देख लेते हैं डेटा एनालाइज कैसे करते हैं। power pivot में आपने क्लिक करना है। जैसे ही आपने power pivot को क्लिक किया, यहां पे सबसे पहले ऑप्शन आता है आपका मैनेज। आपको सिंपल मैनेज में क्लिक करना है। एक जैसे ही क्लिक करेंगे एक अलग से विंडो ओपन होके आ जाएगी। इस विंडो में कुछ नहीं दिखेगा, बिल्कुल ब्लैंक विंडो है, don't worry. अभी हम इसमें डेटा इनकॉर्पोरेट करेंगे। डेटा कहां से इनकॉर्पोरेट करते हैं? आपको सिंपल फ्रॉम अदर सोर्सेस में जाना है, क्लिक करना है, सबसे नीचे ये विंडो ओपन होके आ जाएगी आपके पास। सबसे नीचे स्क्रॉल करना है, यहां पे आता है excel. आपको सिंपल इस excel को सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट करना है और अब आपको यहाँ पे ब्राउज का ऑप्शन मिलेगा कि एग्जैक्टली आपका excel है कहाँ पे। मैं ब्राउज करने से पहले यहाँ पे आता है use first row as column header. मैं इसे चेक कर देता हूं क्योंकि जो भी मेरा फर्स्ट रो है उसको कॉलम का हेडर बना दो। ओके, उसके बाद मैं ब्राउज करता हूं। जैसे ही ब्राउज करूंगा आपको उसी फोल्डर के अंदर जाना है जहां पे आपने ये सारी की सारी excel को सेव करके रखा है। मैं सबसे पहले ये उठा लेता हूं, लुकअप कस्टमर नंबर, इसको क्लिक करते हैं, ओपन करते हैं। ओके, नेक्स्ट करते हैं और ये बोलता है इसके अंदर सिर्फ एक ही टैब है। मैंने कहा जी बिल्कुल, और फिनिश कर दिया।
और ये देखिए यहाँ पे जैसे ही सक्सेसफुल आएगा उसके बाद यहाँ पे क्लोज का ऑप्शन आएगा, आपको क्लोज करना है और वो वाली excel file आपकी यहाँ पे अपलोड हो जाती है। आप देख सकते हैं जो फाइल का नेम था कस्टमर लुकअप नंबर यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, ये फर्स्ट प्रैक्टिस है। सेकंड, हमें ऐसे ही मेरी अलग अलग फाइल्स है, मैं उनको भी अपलोड कर देता हूँ। मैं फिर से अदर सोर्सेस में जाता हूँ, नीचे जाता हूँ, excel को क्लिक करता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ, ब्राउज करने को बोल रहा है, उससे पहले मैं ये चेक कर देता हूँ, ब्राउज, ओके, सेकंड वाले को मैं सेलेक्ट करता हूँ जो मेरी सेकंड फाइल है, ओपन करता हूँ और नेक्स्ट। और ये देखिए ये इसमें ही बोलता है कि एक ही टैब है, ओके मैं फिनिश कर देता हूँ और ये भी मेरा अपलोड हो जाएगा जैसे मैं क्लोज करूंगा। और ये देखिए मेरा जी एल प्रोडक्ट टैब यहाँ पे बन चुका है। ठीक है, अब मेरी थर्ड फाइल है, थर्ड फाइल को आप सोर्स में जाइए, स्क्रॉल करिए, excel में क्लिक करिए, नेक्स्ट करिए, ब्राउज बोल रहा है, ब्राउज से पहले हम इसे चेक कर देते हैं, ब्राउज में क्लिक करते हैं, थर्ड फाइल को क्लिक करता हूं, ओके करता हूं, नेक्स्ट। और ये देखिए अब ये दोनों टैब्स दिखा रहा है, उस फाइल के अंदर कितनी टैब्स है। तो मुझे इन दोनों को लेके आना है क्योंकि मुझे एनालाइज जो करना है डेटा को वो सारे के सारे टेबल और टैब्स के अकॉर्डिंग करना है। ठीक है, तो मैंने इन दोनों को चेक कर दिया, फिनिश किया, ये बोल रहा है दोनों सक्सेसफुल, ओके किया। और ये देखिए सारी की सारी फाइल्स आपकी यहाँ पे आ चुकी है। आप देख सकते हैं हमारे पास तीन वर्कबुक है, मगर उसके अंदर जो टैब्स हैं उनको कंसिडर करके हमारे पास चार टैब्स यहाँ पे आ गए हैं, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब ये चार टैब अलग अलग है, इनका हम एक पिवट कैसे लेके आएंगे, उसी के लिए हम एक रिलेशनशिप बिल्ड कर देंगे इन चारों टैब्स में। चलिए रिलेशनशिप बिल्ड करने के लिए सबसे ऊपर जाते हैं, यहाँ पे डायग्राम व्यू है, डायग्राम व्यू में क्लिक करना है। अब मैं थोड़ा थोड़ा क्लोज ले आता हूं, आप लोगों को अच्छी तरह दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए हमारे पास चारों टैब्स का जो भी कॉलम है वो यहाँ पे आ चुका है। अब आप कुछ ध्यान से देखिए, हमारे पास एक मेन डेटा है, ये मेरा मेन डेटा है। ठीक है, अब अलग अलग टैब में अलग अलग कॉलम अवेलेबल है, तो मेरे मेन डेटा में कौन से कौन से कॉलम मैचिंग है। ओके, सबसे पहले देख लेते हैं, ये जो हमारा है लुकअप जीएल टेबल, इसमें हमारे मेन डेटा में कौन से कॉलम मैचिंग है। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ जीएल नेचुरल और यहाँ पे भी मैं देख पा रहा हूँ जीएल नेचुरल अकाउंट। मैं इसको ड्रैग करता हूं, इसके ऊपर ड्रॉप कर देता हूं। ठीक है जी, एक टेबल को मैंने कनेक्ट कर दिया। अब सेकंड, ये वाला मेरा सेकंड टेबल है और ये मेरा मेन टेबल है, इन दोनों में क्या कॉमन है? बिल्कुल सही, यहाँ पे देख पा रहा हूँ जीएल प्रोडक्ट और यहाँ पे भी जीएल प्रोडक्ट, क्यों ना इन दोनों को मैच कर दें। ठीक है, मैं इसको भी ड्रैग करता हूं, यहाँ पे ड्रॉप कर देता हूं। अब थर्ड में मैं देख रहा हूं ये मेरा कस्टमर लुकअप और यहाँ पे कौन सा नंबर्स मैचिंग है, customer number and customer number, बिल्कुल सही। अब हम क्या करेंगे, इसको ड्रैग करेंगे और इसके ऊपर ड्रॉप कर देंगे। That's it, आपने अपना काम बिल्कुल बखूबी निभा दिया। अब आपका काम खत्म। वापस अपने डेटा व्यू में आ जाओ यहाँ पे और अब इनका एक पिवट बना लो। पिवट के लिए यहाँ पे क्लिक करो, pivot टेबल में क्लिक करो बोलता है न्यू, मैंने कहा बिल्कुल, और ये बिल्कुल मेरा एक पिवट टेबल बन गया। आप देखिए कितना स्मार्ट पिवट टेबल है, सारे के सारा पिवट का डेटा, सारे के सारे टैब्स का डेटा एक ही पिवट टेबल में ले आया है। अब एक और मैजिक दिखाता हूं मैं। ये देखिए, अब मैं चाहता हूं मुझे कस्टमर नंबर चाहिए। सबसे पहले मैं कस्टमर नंबर को उठा के रोज में ड्रैग करता हूं, और उसके बाद मैं कस्टमर नेम्स को उठा के ड्रैग करता हूं। अब जो इनका डेटा है, डेटा मैं मेन फाइल से लेके आता हूं, मेन डेटा से मैं इसको ओपन करता हूं और मैं इसमें कॉस्ट डाल देता हूं, मैं इसमें यू एस डी अमाउंट डाल देता हूं, मैं इसमें जी एल प्रोडक्ट्स भी डाल देता हूं। That's it. अब आप अपने पिवट को देखिए, ये देखिए आपने अलग अलग टैब को कंसोलिडेट किया, इसका एक आपने एनालाइज करके आउटपुट निकाल दिया। अब ये अगर आपको स्मार्ट तरीके से बनाना है तो उसके लिए आप डिजाइन में जाइए, यहाँ पे आता है रिपोर्ट लेआउट, रिपोर्ट लेआउट में टैबुलर व्यू कर दीजिए और ये देखिए आपके पास हर एक कस्टमर नंबर, हर एक कस्टमर, उनका कॉस्ट, उनका अमाउंट और उनका जी एल प्रोडक्ट यहाँ पे आ चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोग डिफरेंट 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 फाइल्स या वर्कबुक को एक साथ कंसोलिडेट करके उनका पिवट बना सकते हैं, उनको एनालाइज कर सकते हैं। जी हाँ, इस पावरफुल टूल को हम कहते हैं power pivot. तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, अपने कमेंट्स देना मत भूलना और इस वीडियो को जितना हो सके जो भी excel सीखना चाहें उन सभी के साथ शेयर जरूर करना।